जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी एक्टिव हैं पॉलिटिक्स में, तब तक बिहार में सीएम का सीट खाली नहीं है।
हम्म।
पंचायती स्तर के कार्यकर्ता भी माननीय मुख्यमंत्री जी को छोड़ के कहीं भी जाने वाले नहीं हैं।
हम्म।
किसी को भ्रम है कि कोई टूट जाएगा, कोई चला जाएगा, तो अपना भ्रम पाले और खुश रहें। माननीय मुख्यमंत्री जी खेला नहीं करते, खेला करने वालों का खेला बिगाड़ देते हैं।
हम्म।
देखिए, राजनीति में कोई परमानेंट किसी का दोस्त नहीं है, कोई परमानेंट किसी का दुश्मन नहीं है। परिस्थितियों के हिसाब से राजनीति में फैसले होते हैं और हम उनके फैसलों का स्वागत करते हैं।
हम्म। नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। 12 तारीख का बिहार की जनता भी बेसब्री से इंतजार कर रही है। बिहार विधानसभा फ्लोर टेस्ट, किसकी कितनी संख्या? देखिए, संख्या बल तो दिखाना ही है, मगर खेला कौन करेगा, बड़ा सवाल। और इसी सवाल को हम लेंगे जेडीयू के कद्दावर नेता, एमएलसी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी माने जाने वाले Rameshwar Mahto जी हमारे साथ हैं। खेला होने वाला है, तेजस्वी यादव ने डंके की चोट पर कहा है, जो करते हैं करके दिखाते हैं। कांग्रेस ने तो अपने विधायकों को हैदराबाद भी बुला लिया।
देखिए, जहाँ तक खेला की बात है और जहाँ तक 22 तारीख को, 12 तारीख को जो फ्लोर टेस्ट की बात हम कह रहे हैं, आप
हम्म। हम्म।
कहीं से कोई उपाय नहीं है, किसी को भी खेला करने का कोई गुंजाइश नहीं है।
हम्म। हम्म।
माननीय मुख्यमंत्री जी को 128 विधायकों का समर्थन प्राप्त है और फ्लोर टेस्ट होगा और बड़े अच्छे से बहुमत सिद्ध करेंगे माननीय मुख्यमंत्री जी।
हम्म। हम्म।
और वसीम भाई, हम आपसे एक बात कहना चाहते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने जो बिहार में विकास किया है, जो उन्होंने कहा है सो करके दिखाया है, या जिस प्रकार का उनका व्यवहार विपक्ष के विधायकों से भी रहा है, ऐसा ना हो कि जो लोग खेला करना चाह रहे हैं उन्हीं के साथ खेला हो जाए हो जाए क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी जनप्रिय, लोकप्रिय और विधानमंडल के लगभग सभी विधायकों के माननीय हैं और माननीय मुख्यमंत्री जी को लगभग लगभग सब लोग प्रशंसा करते हैं।
हम्म। हम्म। उनके साथ खेला हो जाएगा। कैसे खेला करिएगा? कांग्रेस ने हैदराबाद बुलाया विधायकों को।
राजनीति देखिए, कहीं बुलाए कहीं भी ले जाए, लेकिन कोई माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ खेला करने की सोचेगा तो उनको इस बात के लिए सतर्क होना चाहिए, रहना चाहिए कि उनके साथ बड़ा खेला हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जीतन राम मांझी के सुर बदल रहे हैं, चिराग पासवान ने समर्थन कर दिया है, टेंशन नहीं बढ़ रहा आप लोगों का?
नहीं, देखिए, हम लोग जिस नेतृत्व के नीचे राजनीति करते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी ने बिहार में सिद्ध करके दिखाया है कि बिहार के लोगों के प्रति, बिहार के विकास के प्रति समर्पित है और हम सभी लोग चट्टानी एकता के साथ माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के साथ खड़े हैं और कोई खेला करने का सोचेगा उनके साथ उस कितना बड़ा खेला हो जाएगा उसका उनको अनुमान भी नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत बात नहीं कह सकते, इसलिए इतना ही समझें।
मांझी जी को सीएम का ऑफर है।
आपके साथ क्यों रहेंगे?
जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी एक्टिव हैं पॉलिटिक्स में, तब तक बिहार में सीएम का सीट खाली नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है।
हम्म। हम्म। तेजस्वी यादव और कांग्रेस, राहुल गांधी ने ऑफर दे दिया है, इधर उधर बस थोड़ा ही सा होना है।
ऑफर से कुछ नहीं होता है। मैं आपको फिर कह रहा हूं कि जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी चाहेंगे, जब तक पॉलिटिक्स में वो एक्टिव हैं, बिहार के सीएम पद की सीट खाली नहीं है किसी के लिए भी।
हम्म। हम्म। जेडीयू में बड़ी भगदड़ मचने वाली है, राजद का दावा है।
मैं पिछले दो साल से सुन रहा हूं कि जदयू में भगदड़ मचने वाली है, जदयू समाप्त हो जाएगी, जदयू में ऐसे हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोगों को दो साल से कहते हुए सुन रहा हूं और मैंने हमेशा एक बात कहा है कि जदयू में ना किसी प्रकार का कोई भगदड़ मचने वाला है और ना जदयू का एक भी पंचायती स्तर के कार्यकर्ता भी माननीय मुख्यमंत्री जी को छोड़ के कहीं भी जाने वाले नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
किसी को भ्रम है कि कोई टूट जाएगा, कोई चला जाएगा, तो अपना भ्रम पाले और खुश रहें।
मंत्री सुमित सिंह कह रहे हैं खेला एनडीए करेगी, राजद अपना कुंबा बचाए, कांग्रेस के तीन विधायक संपर्क में हैं।
देखिए, सुमित भैया ने क्या कहा है उनको पता होगा, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ।
ये अंदर अंदर आप लोग खेला करने के लिए।
नहीं, हम लोग किसी के साथ खेला नहीं करते। हम लोग तो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के साथ बिहार के विकास के लिए समर्पित हैं और बिहार के लोगों को रोजगार मिले, बिहार में काम आए, उद्योग आए, क्योंकि 2005 से पहले का बिहार को देखिए और अब का बिहार को देखिए, ज़मीन और आसमान का फ़र्क है।
हम्म। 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 हम्म।
कल ही पाँच चार तारीख को बापू टावर का जो उद्घाटन किया माननीय मुख्यमंत्री जी, देख के आइए, उसके नीचे खड़े होइएगा तो ये अनुमान नहीं होता है कि ये बिहार है और देश भारत में हम खड़े हैं।
हम्म।
ऐसे लगता है कहीं विदेश के किसी देश में, विदेश में कहीं आके हम खड़े हैं। इस प्रकार का विकास का सपना देख के और पूरा करने वाले अगर कोई नेता है बिहार में तो उनका नाम नीतीश कुमार है।
हम्म।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने यो करके दिखाया है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। तो खेला करने वाले के साथ ही खेला हो जाएगा, क्योंकि बिहार का जनता, बिहार के लोग सब माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ।
यानी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खेला करेंगे।
मैंने कहा ना, माननीय मुख्यमंत्री जी खेला नहीं करते, खेला करने वालों का खेला बिगाड़ देते हैं।
हम्म। हम्म।
और माननीय मुख्यमंत्री समर्पित है बिहार के लोगों के विकास के लिए, बिहार के विकास के लिए समर्पित है। वो हमेशा कहते हैं कि बिहार का विकास ही उनका जुनून है और वो कर भी रहे हैं।
हम्म।
खेला करने वाला कोई है, सोचता है कि हम खेला कर देंगे, उसका खेला हो जाएगा।
हम्म।
मैं बार बार यही कह रहा हूँ।
अच्छा, चिराग पासवान जो बयान दे रहे हैं Rameshwar Mahto जो कैसे देख रहे हैं आप? चिराग पासवान का मानना है कि जीतन राम मांझी अनुभवी भी हैं और मुख्यमंत्री अगर बनते हैं तो कोई गुरेज नहीं है।
देखिए, जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने बनाया था, आप सब जानते हैं।
हम्म।
और जो काम देश में कहीं नहीं हो पाया कि अंतिम पंक्ति के एक व्यक्ति को मुख्यमंत्री के पद पे बैठाना, वो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने किया है।
फिर तुरंत हटा भी दिया।
नहीं, जो भी परिस्थिति रही, लेकिन आज के डेट में आदरणीय जीतन राम मांझी जी हो या चिराग पासवान जी हो, सब एक साथ एनडीए में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में बिहार में सब एकजुट हैं।
हम्म। कैसे एकजुट रहेंगे मांझी जी को जिस तरीके से विधानसभा के अंदर, और मांझी जी ने भी इस बात को स्वीकारा था, आप भी उस सदन के हिस्सा हैं, उन बयानों को क्या मांझी जी भूल सकते हैं?
देखिए, राजनीति में कोई परमानेंट किसी का दोस्त नहीं है, कोई परमानेंट किसी का दुश्मन नहीं है।
हम्म।
परिस्थितियों के हिसाब से राजनीति में फैसले होते हैं और हम उनके फैसलों का स्वागत करते हैं।
हम्म।
और आदरणीय मांझी जी सच में अनुभवी हैं और माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ लंबे समय तक उनको काम करने का मौका मिला है और माननीय मुख्यमंत्री से बहुत अच्छे उनके संबंध भी हैं।
हम्म।
तो मुझे नहीं लगता है कहीं कोई गुंजाइश है राजद के लिए।
पर आपको नहीं लगता मुख्यमंत्री का ऑफर मिला है तो फैसले बदल भी सकते हैं, मांझी जी पाला भी बदल सकते हैं?
मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता, ऐसी कोई बात नहीं।
क्यों नहीं लगता?
मैंने आपको बार बार कहा कि माननीय नीतीश कुमार जी जब तक पॉलिटिक्स में एक्टिव हैं और जब तक वो चाहें तब तक बिहार के सीएम पद की सीट खाली नहीं है, इसलिए मुझे नहीं लगता।
हम्म। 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 जेडीयू के विधायकों पर आप लोगों की नज़र है ना, नीतीश जी की नज़र है ना?
जेडीयू के विधायक को तो छोड़ दीजिए, तो बहुत बड़े पद पे हैं।
हम्म।
जेडीयू के एक प्रखंड और पंचायत स्तर के वर्कर भी कहीं नहीं जाने वाले नीतीश कुमार जी को छोड़ के, बड़ी मजबूती से कह रहा हूँ।
तो आपने सुना Rameshwar Mahto को। खैर इस वीडियो में इतना ही। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी एक्टिव हैं पॉलिटिक्स में, तब तक बिहार में सीएम का सीट खाली नहीं है।
हम्म।
पंचायती स्तर के कार्यकर्ता भी माननीय मुख्यमंत्री जी को छोड़ के कहीं भी जाने वाले नहीं हैं।
हम्म।
किसी को भ्रम है कि कोई टूट जाएगा, कोई चला जाएगा, तो अपना भ्रम पाले और खुश रहें। माननीय मुख्यमंत्री जी खेला नहीं करते, खेला करने वालों का खेला बिगाड़ देते हैं।
हम्म।
देखिए, राजनीति में कोई परमानेंट किसी का दोस्त नहीं है, कोई परमानेंट किसी का दुश्मन नहीं है।
हम्म।
परिस्थितियों के हिसाब से राजनीति में फैसले होते हैं और हम उनके फैसलों का स्वागत करते हैं।
हम्म।